Hello Dosto नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों हर रोज़ की जरा आज भी मैंने आप लोगों के लिए बेस्ट इंट्राडे के दो स्टॉक लेके आया हूं जो कल की डेट में आप लोगों को शानदार और एक जानदार परफॉर्मेंस दे सकते हैं। प्रॉपर टारगेट और प्रॉपर स्टॉप लॉस भी आप लोगों को अपडेट करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगा, Profit guru channel को आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए दोस्तों। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि हम डेली बेसिस पे इंट्राडे के टिप्स मार्केट अपडेट आप लोगों तक लाते रहते हैं। वो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है, उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पे आप लोगों को इंट्राडे की टिप्स प्रोवाइड की जाती है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox और Angel broking का भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाके फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty Bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले आज एक्सपायरी वाला माहौल देखते हैं मार्केट का। तो देखिए जो एक्सपायरी वाला माहौल एक्सपेक्ट किया जाता है वो आज के दिन हमें देखने को मिला था। लगभग डेढ़ सौ पॉइंट की गिरावट थी, करीबन पंद्रह हज़ार अस्सी रुपये के लेवल के आसपास मार्केट बंद हुआ है। आप देखेंगे तो बारह स्टॉक ने थोड़ा सा मार्केट को संभाल के रखा था, कंसोलिडेट करने पे मजबूर किया था, थोड़ी देर मार्केट कंसोलिडेट भी किया और काफ़ी अच्छा मोमेंटम भी किया। वहीं अगर अड़तीस स्टॉक की बात करता हूं तो वो काफ़ी नेगेटिव देखने को मिल रहा है। टॉप गेनर की लिस्ट अगर देखेंगे तो आपको टॉप गेनर देखने को मिल रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल भी सबने ब्रेक किए। और टॉप लूजर की बात करते हैं तो दोस्तों मेटल सेक्टर में आज हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली। तो इन्हीं में से दो स्टॉक है दोस्तों जो प्रॉपर तरीके से अपना अच्छा खासा मूवमेंट अभी तक करते आए हैं। आप लोगों को ये दोनों स्टॉक में दे रहा हूं, इसमें टारगेट और स्टॉप लॉस भी अपडेट कर रहा हूं। तो आप लोगों को हमारा टारगेट या स्टॉप लॉस नहीं भी समझ में आता है तो फिर आप लोग आपके हिसाब से भी मेंटेन करके चल सकते हो, या जो आपके फाइनेंशियल एडवाइजर या ब्रोकर है उनसे भी कंसल्ट कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं दोस्तों सबसे फर्स्ट स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट स्टॉक है I R C T C का, Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited. तो दोस्तों दो दिन पहले भी हमने ये स्टॉक आप लोगों को इंट्राडे का दिया था, क्योंकि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। आज भी देखेंगे ना तो करीबन साढ़े तीन परसेंट की तेजी के साथ बंद हुआ है, करीबन उन्नीस सौ सत्तावन रुपये के आसपास। प्रीवियस क्लोज देखेंगे अठारह सौ छियासी, स्टॉक गैप डाउन ओपनिंग हुआ अठारह सौ पिचासी, लेकिन हाई लगा रहा दो हज़ार पंद्रह का, ठीक है, और लो लगा रहा है करीबन अठारह सौ सत्तर का। मतलब ऑलमोस्ट स्टॉक में अगर देखा जाए ना तो एक सौ तीस से एक सौ चालीस पॉइंट का मूवमेंट हमें देखने को मिला। उसी बीच अगर देखते हैं कि स्टॉक में आज की तेजी में वॉल्यूम कितना था तो दोस्तों आपको देखने को मिलेगा करीबन पंचानवे लाख क्वांटिटी का वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है, जो कंपनी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो रहा है, क्योंकि जब से एफ एंड ओ में कंपनी लिस्टेड हुई है इसका वॉल्यूम दिन पे दिन इंप्रूवमेंट दिखा रहा है। ठीक है, वहीं अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा बावन बिग का जो चार मार्च आज ही के दिन का है दोस्तों, बावन बिग का लो छब्बीस मार्च दो हज़ार बीस का है। ठीक है, इसी बीच पे अगर हम देखते हैं कि स्टॉक का परफॉर्मेंस के साथ साथ डिलीवरी पैटर्न, तो बहुत कम डिलीवरी पैटर्न है दोस्तों, करीबन पंद्रह दशमलव इक्यावन परसेंट का। क्वांटिटी में देखेंगे तो करीबन चौदह लाख अट्ठासी हज़ार क्वांटिटी देखने को मिल रही है। ठीक है, तो देखिए मोमेंटम तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अब अपन चलते हैं इसके चार्ट पैटर्न पे, क्या मोमेंटम मिलता है ये देख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो हमने आईआरसीटीसी का चार्ट पैटर्न आप लोगों के सामने ओपन किया है, ठीक है। करीबन एक तारीख से हम चार्ट पैटर्न को मिलाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे आप लोगों के सामने पंद्रह मिनट का चार्ट पैटर्न ओपन है। हम ज़्यादातर ट्रेडिंग दोस्तों पंद्रह मिनट के चार्ट पे ही करते हैं और करवाते हैं, क्योंकि यहीं से अच्छा खासा मूवमेंट हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे ना तो देखिए एक दिन मतलब एक तारीख को क्या हुआ था, काफ़ी अच्छा मोमेंटम, थोड़ी देर कंसोलिडेट किया, फिर एक अब एकदम से बाउंस बैक आया, ठीक है। सेकेंड डे की बात करते हैं, मतलब दो तारीख के लगभग की दो तारीख की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए स्टॉक में थोड़ा सा प्रेशर आया, सेलिंग प्रेशर, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी। देन स्टॉक पूरे दिन कंसोलिडेट किया, ठीक है, मतलब पूरा सुस्ती से मोमेंटम किया, कुछ भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग मोमेंट हमें देखने को नहीं मिला। कहाँ तक नहीं देखने को मिला दोस्तों, जो आज की डेट तक, मतलब दो तारीख और तीन तारीख पूरी तरीके से यहाँ पर क्या किया, स्टॉक कंसोलिडेट किया, ठीक है, ज़्यादा कोई मूवमेंट नहीं। लेकिन अगर आज की डेट का अगर परफॉर्मेंस देखेंगे, मतलब दो दिन की चुस्ती दोस्तों इसने काफ़ी शानदार तरीके से ब्रेक किया। अगर आप देखेंगे हर कैंडल्स में काफ़ी शानदार वॉल्यूम, यहाँ पर देखिए हर कैंडल बढ़ते हुए देखने को मिल रही है, काफ़ी तगड़ा मूवमेंट। फिर उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग, फिर स्टॉक ऊपर जा रहा, फिर थोड़ी सी हमें प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में देखने को मिली। लेकिन लास्ट के कुछ समय पे दोस्तों ऐसा वॉल्यूम भी जनरेट हुआ कि जो कैंडल्स है ये ज़्यादा बड़ी बन के क्लोज नहीं हुई, ठीक है। मतलब जो इसका वीक्स है ना, अगर आप देखते हैं, अगर मैं इसको जूम करता हूँ तो देखिए यहाँ पर क्लोजिंग उसको यहाँ पर देना था, लेकिन वो ऊपर जाके हुई। मतलब ये कि वॉल्यूम ने स्टॉक को ऊपर ले गया, मतलब स्टॉक में जो वॉल्यूम जनरेट हुआ वो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा। तो मतलब जो इसका एक इंपॉर्टेंट लेवल है दो हज़ार पचास के बीच से उन्नीस सौ के बीच में, तो यहाँ पर मोमेंटम हमें दिखा सकता है लगभग इस वीक में या आने वाले वीक में, ठीक है। तो इसी के बीच में हम कल के लिए स्टॉक को बाय करेंगे, क्योंकि मोमेंटम काफ़ी इंटरेस्टिंग हमें दिख रहा है, तो उसी के बेस पर टारगेट एंड स्टॉप लॉस जान लेते हैं। तो दोस्त, दोस्तों देखिए मोमेंटम तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो रहा है, इसी के बेच पे हम स्टॉक को अगर बाय करेंगे ना तो लगभग मैं बात करता हूँ उन्नीस सौ अड़सठ की, यहाँ से स्टॉक को हम बाय करके चलेंगे, जो हमारे लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। टारगेट की मैं बात करता हूँ तो लगभग आप उन्नीस सौ अठहत्तर, मतलब यहाँ से दस पॉइंट का टारगेट लेके चलने वाले हैं। बाकी तो नीचे जो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है ना, उसमें आप लोगों को Nifty, bank Nifty, stock option और इंट्राडे की टिप्स प्रोवाइड की जाती है लाइव मार्केट में दोस्तों। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वीडियो को पोस्ट करके अभी के जा के टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। और एसएल में आपको बताता हूँ तो एसएल करीबन पाँच पॉइंट का जो रहेगा दोस्तों आपका उन्नीस सौ तिरसठ रुपये का, ठीक है। बाइंग प्राइस है दोस्तों उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अठहत्तर का टारगेट है और करीबन उन्नीस सौ तिरसठ का आपका स्टॉप लॉस है, ठीक है। तो ये है स्टॉक का आईआरसीटीसी का जो इंट्राडे में कल की डेट में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किएगा। अब अपन चलते हैं सेकेंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड स्टॉक है ग्रासिम इंडस्ट्री, ठीक है। ग्रासिम की अगर मैं बात करता हूँ आज की डेट में ग्रासिम में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया, करीबन यहाँ पर ढाई परसेंट का मूवमेंट दे रहा था करीबन तेरह सौ तिरपन रुपये के आसपास। प्रीवियस क्लोज की मैं बात करता हूँ तेरह सौ अठारह रुपये का था, स्टॉक ने गैप डाउन ओपनिंग लिया था तेरह सौ छह रुपये पे, हाई लगा है तेरह सौ साठ रुपये का और लो लगा है फिक्स तेरह सौ का। मतलब अगर देखा जाए तो स्टॉक में दोस्तों ऑलमोस्ट साठ से सत्तर पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिला है। उसी बीच में अगर देखते हैं trade volume number of share में तो करीबन उन्नीस लाख पचास हज़ार क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड होते हुए देखने को मिली है। स्टॉक का बावन वीक का हाई और बावन वीक का लो देखेंगे तो दोस्तों मार्च के महीने का है, मतलब आज ही के दिन का है। बावन वीक का लो अगर आप देखेंगे बहुत पुराना है दोस्तों, तो आप देख सकते हो स्टॉक ने कहाँ से रिकवरी करके कहाँ पर आ चुका है। उसी बेसिस पर अगर हम देखते हैं कि स्टॉक का डिलीवरी पैटर्न क्या है तो करीबन आपको देखने को मिलेगा काफ़ी शानदार, मतलब चौ चौंतीस परसेंट के आसपास का डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटी में देखेंगे तो करीबन छः लाख चौंसठ हज़ार क्वांटिटी देखने को मिल रही है। मतलब यह हमारे लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग फिगर्स है दोस्तों, जो इस स्टॉक में एक अट्रैक्शन बताता है और स्टॉक में आज का मोमेंटम भी काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा है। अब इसके भी चार्ट पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलेगा ये देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ग्रासिम का चार्ट पैटर्न आप लोगों के सामने हमने ओपन किया है, ठीक है। इसको भी हम एक तारीख से देख रहे हैं, मोमेंटम की एक तारीख से देखें तो ठीक है, एक तारीख से यही देखने को मिल रहा है कि स्टॉक कंसोलिडेट मूवमेंट कर रहा है अपसाइड का। अगर यहाँ पर लेवल में आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पर लेवल क्या था तो देखिए यहाँ पर लेवल था दोस्तों करीबन आपको देखने को मिलेगा, इस लेवल पे आपको देखने को मिलेगा उन्नीस सौ नब्बे रुपये का, ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये लेवल तक अगर हम देखते हैं तो करीबन ये तेरह सौ पैंतालीस के आसपास आ चुका है, मतलब लगभग तीन दिन में ये स्टॉक तेरह सौ पैंतालीस के आसपास आ चुका था। लेकिन अगर आज का मोमेंटम देखते हैं तो आज के मोमेंटम में स्टॉक में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हुआ था यहाँ पर देखिए, ठीक है, लेकिन आज स्टॉक फिर से एक अपसाइड का मोमेंट जनरेट किया, जो जाके कहाँ पर खड़ा हो गया, करीबन तेरह सौ तिरपन रुपये, तेरह सौ सत्तर रुपये के आसपास। तो दोस्तों यहाँ से स्टॉक में अगर मोमेंटम की मैं बात करता हूँ तो देखिए बहुत बड़ा रास्ता यहाँ पर खुला हुआ है स्टॉक में। सबसे पहले मैं बात बताता हूँ, बहुत बड़ा। अभी यहाँ से अगर एक इंपॉर्टेंट लेवल की बात करता हूँ ना दोस्तों, तो करीबन ये वाला जो इंपॉर्टेंट लेवल है, मतलब चौदह सौ का, ये स्टॉक में हमें काफ़ी जल्दी देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा, ये मीडियम रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, ठीक है। और टारगेट ये तो आप लोगों ने देखा, तो इसी के बिहाफ पे हम स्टॉक को बाय करेंगे, क्योंकि कंसोलिडेट मूवमेंट ऊपर ही ऊपर करता जा रहा है स्टॉक, ठीक है। तो इसी के बिहाफ पे हम स्टॉक को बाय करके चलने वाले। तो चलिए टारगेट एंड स्टॉप लॉस समझा देता हूँ। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से ग्रासी ग्रासिम इंडस्ट्री का भी target and stop loss note down करेगा, ठीक है। तो देखिए मैं आप लोगों को बताता हूं कि स्टॉक को हम करीबन तेरह सौ पचपन रुपये के पास बाय करने वाले हैं, ठीक है। करीबन तेरह सौ तिरसठ, मतलब यहाँ से आठ पॉइंट का आप लोगों को टारगेट लगाना है। और नीचे जो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है ना, उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर इंट्राडे के tips and market update provide किया जाता है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों अपस्टॉक्स और Angel broking का भी लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ पेड टेलीग्राम में Nifty Bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए, ठीक है। और एसएल की अगर मैं बात करता हूँ आप लोगों को तो, तो एसएल आप लेके चलेगा दोस्तों तेरह सौ पचास, मतलब पाँच पॉइंट का एसएल है दोस्तों और आपका आठ पॉइंट का टारगेट है। जो हमारा आरआर रेशियो रहेगा वो one is to one zero two का रहेगा, ठीक है। मतलब ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट रहने वाला है। एसएल हमने इसलिए बढ़ा दिया क्योंकि थोड़ा सा रिवर्सल भी स्टॉक लगा सकता है, तो थोड़ा अगर एक दो पॉइंट या चार पॉइंट घूम के अगर घूम जाता है तो हमारे लिए टारगेट भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है, ठीक है। तो दोनों स्टॉक को बाय करना है, ग्रासिम और आईआरसीटीसी को। परफॉर्मेंस दोनों में काफ़ी तगड़ा है और वॉल्यूम की जो ग्रोथ है वो भी डेली बेसिस पे दोनों स्टॉक में बढ़ते जा रही है, ठीक है। तो इनको दोनों को नज़र में रखिएगा। जिस प्रकार से टारगेट या स्टॉप लॉस बताया है उसके बिहाफ पे नहीं भी तो आप लोग आपके हिसाब से भी मेंटेन करके चल सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों को इंट्राडे के टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।